नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, यदि आप एक किसान हैं और आप भारत देश के किसी भी राज्य में रहकर, हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, किसी भी राज्य में रहकर pm kisan samman nidhi yojana का लाभ प्राप्त कर रहे हैं तो आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। pmkisanyojana बड़ी खबर। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये केंद्र सरकार द्वारा ट्रांसफ़र करने से पहले आपको जल्द से जल्द यह कार्य करने होंगे। यदि आप यह कार्य नहीं करते हैं तो आपको बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये का लाभ नहीं दिया जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा आपके बैंक खाते में यह रकम बारहवीं किस्त की नई ट्रांसफ़र की जाएगी। दोस्तों, इसी बीच कुछ ऐसे किसान भी हैं जिन्हें यह लाभ कभी नहीं दिया जाएगा। कौन से वे किसान हैं जिन्हें यह लाभ कभी नहीं मिलने वाला है, ये संपूर्ण जानकारी हम आपको यहाँ पर इस वीडियो में देने वाले हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चले दोस्तों, अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। आपको बताते हैं कि बारहवीं किस्त प्राप्त करने से पहले आपको कौन से कार्य करने होंगे और कौन से वे किसान हैं जिन्हें बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये का लाभ नहीं दिया जाएगा। प्रधानमंत्री की नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत ग्यारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये इकतीस मई 2022 को किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिए गए थे। इसी बीच कुछ ऐसे किसान भी थे जिन्हें यह लाभ नहीं मिल पाया था। जिन किसानों को ग्यारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये नहीं मिल पाए थे, अधिकारियों द्वारा बताया गया कि इस योजना के अंतर्गत जिन किसानों ने अपना ई के वाई सी नहीं कराया था और आवेदन फार्म में दस्तावेजों में गलतियां पाई गई थी, इस बड़े गलतियों की वजह से ही यह लाभ उन्हें ग्यारहवीं किस्त के यानी कि दो हज़ार रुपये का लाभ नहीं मिल पाया था। उन्होंने यह भी बताया कि जो किसान इस योजना के पात्र थे उनको लिस्ट में से उनका नाम हटा दिया गया है। अभी भी यह प्रक्रिया चालू है, यह प्रक्रिया चल रही है। अधिकारियों का कहना है कि इस बार भी बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये का लाभ सभी किसानों को नहीं मिल पाएगा। केवल उन किसानों को ही यह लाभ दिया जाएगा जिनके दस्तावेजों में कोई भी गलतियां नहीं हो रही हो और जिन्होंने अपना ई के वाई सी भी पूरा करा लिया है। ऐसे सभी किसानों को बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये का लाभ दिया जाएगा।
बात करते हैं बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये का लाभ लेने के लिए कौन से कार्य आपको करने होंगे, कौन सा काम करना होगा। सबसे पहला कार्य, जिन पेंशन लाभार्थियों ने अभी तक अपना ई के वाई सी नहीं कराया है, जल्द से जल्द करा लीजिए। आपके पास इकतीस जुलाई 2022 तक का समय बचा हुआ है। यह तारीख केंद्र सरकार द्वारा तय की गई है। दोस्तों, ई के वाई सी कैसे कराना है, आपको अपना आधार कार्ड और मोबाइल नंबर, यह दो दस्तावेज लेकर आपको अपने सी एस सी सेंटर पर जाना होगा। दोस्तों, वहाँ से बायोमेट्रिक के तरीके से ही आपका जो ई के वाई सी है वह कराया जाएगा। अब बात करते हैं दूसरा बड़े कार्य के बारे में। उन सभी किसानों को करना है जिनके आवेदन फार्म में दस्तावेज में गलतियां हो रही है, वह नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर जाकर अपनी गलतियां चेक करा सकते हैं और सुधार भी करा सकते हैं यदि कोई गलतियां पाई जाती हैं। जिन किसानों का बैंक खाता ज़्यादा समय पुराना है, ऐसे किसानों को अपने बैंक खाते का भी सत्यापन कराना होगा। सत्यापन कराने के लिए आधार कार्ड, मोबाइल नंबर और पैन कार्ड की आवश्यकता होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि माफ़ कीजिएगा दोस्तों, बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये अगस्त से नवंबर के बीच में कभी भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर इस वीडियो में हमने आपको बता दिया है जिस आवेदन फार्म में, जिस लाभार्थी के आवेदन फार्म में गलतियाँ हो रही है वह कैसे गलतियाँ सुधार करा सकते हैं और किन किसानों को बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये का लाभ दिया जाएगा और किन किसानों को नहीं दिया जाएगा। यदि दोस्तों आपके आवेदन फार्म में कोई भी गलतियां नहीं हो रही है, आप बिल्कुल नीट एंड क्लीन है आपका आवेदन फार्म, और दोस्तों आपने ई के वाई सी भी पूरा करा लिया है, तो दोस्तों आपको यहाँ पर एक सौ एक प्रतिशत बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये का लाभ अगस्त से नवंबर के बीच में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा कभी भी आपको दो हज़ार रुपये का लाभ मिल सकता है। जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।